नेक्स्ट हमारा टॉपिक है sustainable development goal for education. अब ये sustainable development goal for education जो है वो बहुत वाइडर है, they are totally seventeen actually, लेकिन जो एजुकेशन से रिलेटेड है ये सिर्फ एस डी जी फोर है और एस डी जी फोर भी फर्दर इसके जो इस थीम के सब थीम्स हैं वो कुल दस हैं। लेकिन आज हम जो प्री नर्सरी के या हमारी जो Early Childhood Education है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला तो ये है कि हमने क्वालिटी ऑफ एजुकेशन देनी है। हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के बहुत से फीचर्स हैं। जैसे सबसे पहले, जैसे हम अभी बात कर रहे थे, एक अच्छा एनवायरनमेंट उनको देना, फिर उस एनवायरनमेंट के लिए उनको क्वालिफाइड असातिज़ा देना ताकि उनको पता हो कि बच्चों की ज़रूरियात क्या हैं और उस एनवायरनमेंट का सबसे अच्छा फ़ायदा जो है वो हमें कैसे उठाना है। और फिर ये कि हमने अपने बच्चों को बेहतरीन कंटेंट देना है, ऐसा मवाद, ऐसा करिकुलम बनाया जाए जिसमें उनकी ज़रूरियात की सारी चीज़ें मौजूद हों, जहाँ जहाँ उनको तरबियत की ज़रूरत है वो सारा कंटेंट मौजूद हो। तो इस तरह से हम क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को हेल्प आउट कर सकते हैं। फिर increasing access to education at all levels. अब देखिए ये हमारा एक ब्रॉडर गोल है एस डी जी फोर का कि जितने लेवल्स हैं उसमें आप यूँ समझ लें कि ई सी सी का भी जिक्र है कि सारे लेवल्स पे हमने बच्चों को इक्विटेबल जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो प्रोवाइड करनी है। Then increasing enrollment rates in schools particularly for women and girls. तो विमेन एंड गर्ल्स के ऊपर कंसंट्रेशन है बिकॉज पूरी दुनिया के अंदर जितना भी आप किसी भी मुल्क में चले जाएं तो जो मेल लिटरेसी रेट है वो फीमेल लिटरेसी रेट से ज़्यादा है और ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तान के अंदर भी तकरीबन जो बीस फ़ीसद या पंद्रह फ़ीसद तक हमारी जो बच्चियां हैं वो बच्चों से पीछे हैं। तो ऐसी सूरत में renewing world's commitment to achieve education related targets by twenty thirty, तो जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनका जो टारगेट है वो ट्वेंटी थर्टी का है, जिसमें वो कहते हैं तब तक हम पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे बच्चे और हमारी बच्चियां इक्विटेबली एजुकेशन हासिल करें। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया था कि ये जो एस डी जीज़ हैं हमारे एस डी जी फोर जो है ख़ास तौर पे एजुकेशन के बारे में है, ये दस थीम्स पर मुश्तमिल है, लेकिन हम जो दो डिस्कस कर रहे हैं वो ई सी सी से मुतल्लिक हैं। पहला तो ये कि जितने लड़कियाँ हैं और जितनी लड़कियाँ हैं उनको मुकम्मल तौर पर फ्री और इक्विटेबल एजुकेशन दी जाए और ये क्वालिटी एजुकेशन होनी चाहिए। तो क्वालिटी के जितने भी बेंचमार्क्स हैं, जितने भी फैक्टर्स हैं, उन सब को यहाँ पे इनकॉर्पोरेट किया जाए और जहाँ कहीं डेफिशिएंसीज़ हैं उनको रिमूव किया जाए। और फिर हम कहते हैं कि बीस सौ तीस तक हम ये चाहेंगे कि हमारी सारी बच्चियों को ख़ास तौर पे क्वालिटी एजुकेशन दी जाए और उनकी होलिस्टिक डेवलपमेंट की जाए। यानी हमारी कोशिश ये है कि हम उनको सिर्फ।
जो एकेडमिक्स हैं उसमें ही ना नर्चर करें, उसी में ना उनकी तरबियत करें, बल्कि हम उनको उनकी होलिस्टिक डेवलपमेंट और जहाँ जहाँ उनको तरबियत की ज़रूरत है, जहाँ उनकी मुकम्मल नशो नुमा की ज़रूरत है, हम आने वाले मॉड्यूल्स में ये डिस्कस करेंगे कि बच्चों को कहाँ कहाँ पे किन फील्ड्स के अंदर ख़ास तौर पे कंपिटेंसीज डेवलप करनी है, कहाँ कहाँ उनको महारतें हासिल करनी हैं। लेकिन ये हमारा एक गोल जो ट्वेंटी थर्टी तक, जिसके हम पाकिस्तान भी सिग्नेटरी है, हम ये चाहते हैं कि इन सारी स्ट्रैटेजीज़ को हम इस लेवल पे इम्प्लीमेंट करें कि हम भी ट्वेंटी थर्टी तक अपने ये जो गोल्स हैं वो अचीव कर लें, ख़ास तौर पर क्वालिटी एजुकेशन का, जिसमें बच्चों और बच्चियों को बराबर के मौक़े मिलें।